इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहां Patna में सबसे बड़ी घटना हुई है। Patna में कैश लूटा गया है। जी हां, इस वक्त की जो बड़ी खबर है, Patna के patliputra thana क्षेत्र अटल पथ पर यह लूट हुई है और जो पूर्व मंत्री हैं उनके असिस्टेंट मैनेजर जो संजीव सिंह हैं उनके साथ ये लूट हुई है। वो जब अपनी व्हाइट कलर की कार में और अपने साथी के साथ और चंदन ड्राइवर के साथ कार में सवार होकर patliputra आवास से लेकर सोन भवन के लिए जा रहे थे, तभी रास्ते में ही अटल पथ पर यह लूट का अंजाम दिया गया। तीन बाइक से अपराधी आए थे और टोटल छह अपराधी थे, जिसमें तीन बाइकों पर सवार होकर उस कार को रोककर 45 लाख रुपए हथियार के बल पर लूटा गया है। ये तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से घटनास्थल पर मौके वारदात पर patna police और patliputra थाने की पुलिस मौके वारदात पर पहुंची है, सिटी एसपी पहुंचे हैं। आसपास इलाकों में हड़कंप मच गया है और जो पूर्व मंत्री वीणा शाही हैं उनके असिस्टेंट मैनेजर से ये लूट हुई है। 45 लाख रुपए कैश लूटे गए हैं और उसके बाद जो है वो अपने घर से patliputra से निकलकर सोन भवन में बैंक में पैसे जमा करने जा रहे थे, तभी तीन बाइक सवार अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया और जो है आसानी से फरार हो गया। पुलिस के लिए बड़ी चुनौती हो गई है। Patna में आए दिन जिस तरीके से लगातार आपराधिक घटनाएं बढ़ी हैं और फिर एक बार अपराधियों ने पुलिस को चुनौती दी है, patna police को चुनौती दी है, patliputra थाने की पुलिस को चुनौती दी है। तस्वीर देखिए कि किस तरीके से घटनास्थल पर जो संजीव सिंह मैनेजर हैं वो बैठे हुए हैं, सोच में पड़े हुए हैं कि आखिर ये घटना कैसे हो गई अच-, अचानक, क्योंकि उनके साथ कार में उनके सा-, साथी थे, सहयोगी थे और जो उनके ड्राइवर थे चंदन, वो भी मौके पर थे और सब साथ में रहते हुए भी तीन बाइक सवार अपराधी, छह अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया और आसानी से वहां से फरार हो गए, पैसे रकम रुपए लूट कर फरार हो गए। इस घटना पर क्या कुछ जानकारियां दी हैं वहां के लोगों ने और जो मौके वारदात पर पुलिस पहुंची है वो क्या कुछ कहा है वो भी हम सुनाते हैं। लेकिन ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से घटनास्थल की जो तस्वीरें हैं वो हम आपसे साझा कर रहे हैं। पुलिस जो है अब आ-, आसपास के सीसीटीवी कैमरे को खंगाल रही है। पूरे वारदात को सुनिए कि क्या कुछ हुआ था।
जी, मेरा नाम अनुनय कुमार हुआ।
हाँ, क्या हुआ आते समय?
जी जी, आते के समय हम डेरा पर से, यानी मैडम के डेरा जो ये एक सौ patliputra में है, एक सौ इक्यावन हाउस नंबर है, वहाँ से हम लोग निकले हैं अ, पैसा लेके और जी बिना साई के घर से।
मतलब वीणा शाही जी के घर से।
और ये जैसे ही प- अटल पथ पर पुल पर हम लोग हैं, तीन आदमी पीछे से ये करते हैं, रुक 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 साला ए, धक्का मारता है, धक्का मारता है। फिर आगे में आके गाड़ी को ये कर दिया। तब तक गाड़ी स्लो में था तो हम देखे कि क्या ये है, तो उसके बाद वो, आ, देखने ही नहीं मुझ- तीन चार को उतर गया और क्या साला रोक रोक मारा और रिवॉल्वर निकाल दिया। उसके बाद पीछे में जो पैसा था वह हमारे जो पीछे में आदमी बैठे हुए थे उसे झोला छीनने लगा और वो कहने लगा कि सर पैसा छीन रहा है, पैसा छीन रहा है, ये पैसा छीन रहा है। हमने कि ये क्या कर रहे हैं आप लोग, क्या कर रहे हैं, सब छीना लेके भाग गया।
भाग गया।
जी जी।
पिस्टल भी दिखाया, हथियार भी दिखाया।
पिस्टल भी, हाँ हथियार था।
कितने अपराधी थे?
हाँ छः आदमी थे।
कितने लाख रुपए थे आपके पास?
हाँ इकतालीस लाख।
ये कौन से कंपनी का है?
जी जी सब कैश था। जी माँ जानकी ट्रांसपोर्ट सर्विस है।
किस कंपनी का है? कहाँ बैंक में जमा करने आ रहा था?
जी bank of India Oriental insurance के बगल, अनुनय कुमार।
क्या नाम है आपका? मैनेजर आप हुए?
जी जी जी।
तो आपने साफ तौर से सुना कि किस तरीके से घटना को अंजाम दिया गया है और इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि 45 लाख रुपए की लूट हुई है और इस वक्त के लिए पुलिस के लिए बड़ी चुनौती हो गई है। पुलिस जो है अब तीसरी आंख की मदद ले रही है, सीसीटीवी कैमरे को खंगाल रही है और पूरी तरीके से पूछताछ की जा रही है। जो मैनेजर है उससे पूछताछ की जा रही है, उनके साथी से पूछताछ की जा रही है। पूरे वारदात जांच के बाद ही पता चल पाएगा, स्पष्ट हो पाएगा कि ये लूट कैसे हुआ, क्यों हुआ। ये तमाम चीजें पुलिस जो है स्पष्टीकरण देगी। थोड़े देर के बाद जब ये पुलिस पूरी जांच करेगी उसके बाद ही स्पष्टीकरण हो पाएगा। तमाम अपडेट के लिए बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.